हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज हम पढ़ने वाले हैं issue of share chapter CA foundation, very important practical questions करने वाले हैं। ये जो क्वेश्चन आज मैं कराने वाला हूँ इनकी वेटेज 10 नंबर और 15 नंबर की वेटेज रहती है। वैसे भी Issue of Shares chapter जो है आपका 10 से 15 नंबर का क्वेश्चन आता है एक ही क्वेश्चन पेपर के अंदर, और वो भी Practical Questions, तो बहुत ध्यान से आप करेंगे। तो चलिए देखते हैं, हमारे पास एक क्वेश्चन है CA Foundation नवंबर 20 के अंदर ये क्वेश्चन आया है, 10 नंबर का क्वेश्चन है। दो वीडियो मैं बना चुका हूँ जिसके अंदर मैंने बेसिक कॉन्सेप्ट्स भी करा दिए हैं सारे के सारे डिटेल में, ए टू जेड सारे कॉन्सेप्ट्स करा दिए हैं Issue of Shares के। जिन बच्चों को कॉन्सेप्ट्स की बहुत ज़्यादा दिक्कत है, क्लास ट्वेल्थ में बिल्कुल नहीं पढ़ा है, पहले वो देखें, उसके बाद उसके Practical Questions देखें, ठीक है। फिर कुछ Practical Questions अपने हाथ से निकालें, तब आपको इसमें एकदम अच्छे से कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन कि कैसे इस क्वेश्चन को करना है और स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे कहता है A B C limited issued, A B C limited एक कंपनी है जो कि पब्लिक कंपनी है क्योंकि लिमिटेड वर्ड है यहाँ पे। उसने 20,000 इक्विटी शेयर इशू किए हैं, ये जरूर ध्यान रखें। अगर शेयर्स इक्विटी है तो इक्विटी वर्ड यूज करें शेयर्स के सामने हमेशा, और अगर प्रेफरेंस है तो प्रेफरेंस वर्ड लिखें ही, है ना। ऑफ रुपीज टेन ईच, 20,000 शेयर्स दस रुपये का एक, पेबल एज फॉलोज, कैसे हैं, दो रुपये एप्लीकेशन पे है, तीन रुपये अलॉटमेंट पे है, चार रुपये फर्स्ट कॉल पे है और एक रुपये फाइनल कॉल पे है। इसको ऐड करो, दो और तीन पाँच और चार नौ और एक दस, टेन रुपीज हो गए, टेन, यानी कि एट पार का क्वेश्चन है अभी तक। तो आगे चलते हैं, ऑल द शेयर्स, आगे पढ़ेंगे कंटिन्यू, और नीचे कहता है नेक्स्ट पैराग्राफ के अंदर, all the shares were subscribed, सारे के सारे शेयर्स सब्सक्राइब हो गए हैं, खरीद लिए हैं जितने इशू किए थे। Okay, money due on all the shares was fully received, और जितने भी पैसे, अ, ड्यू थे वो सारे के सारे पैसे मिल गए हैं, एक्सेप्ट क्या नहीं मिला है, मिस्टर बर्ड, मिस्टर बर्ड है जिसके पास 300 शेयर्स थे, ठीक है, who fail to pay the first call and final call, इसने ना तो फर्स्ट कॉल पे की है ना ही फाइनल कॉल पे की है। Okay, all those 300 shares were forfeit, और इन शेयर्स को फॉरफिट भी कर लिया गया है, फॉरफीचर का क्वेश्चन है इसका मतलब। और ऊपर, ठीक है ना, मिस्टर बर्ड ने 300 शेयर्स पर ना फर्स्ट कॉल दिया ना फाइनल कॉल, इसका मतलब कॉल इन एरियर की भी यहाँ पे बात हो रखी है, है ना। ओके, अब आगे चलते हैं, the forfeited shares of mister Bird were subsequently re issue, ये क्वेश्चन री इशू का भी है, इसमें कॉल्स इन एरियर का कॉन्सेप्ट भी है, फॉरफीचर का भी कॉन्सेप्ट है, री इशू का भी कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो पढ़ते हैं, द फॉरफिटेड शेयर्स, कितने फॉरफिट किए थे, 300 शेयर्स फॉरफिट किए थे।
ठीक है, वो सारे के सारे क्या कर दिए हैं, रीइशू कर दिए हैं to mister John as fully paid up. Fully paid up मतलब दस रुपये का शेयर है, फेस वैल्यू दस रुपये में, ठीक है, एट ए डिस्काउंट, और डिस्काउंट पे किए हैं दो रुपये, दो रुपये एक डिस्काउंट है ना। तो पास नीचे कहता है pass the necessary journal entries to record above transaction in the books of A B C limited. हमें जर्नल एंट्री बनानी है और कुछ भी नहीं करना है। तो अगर क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन पेपर के अंदर आता है, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है और फ्री के नंबर है, बच्चे कहते हैं कि सर बड़ा मुश्किल दिक्कत होती है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको बस Practical Questions हाथ से निकाल के जरूर देखने हैं। एटलीस्ट कम से कम दस पंद्रह क्वेश्चन भी अगर आपने निकाल लिए ना हाथ से अच्छे वाले, ऐसे नहीं कि आपने ऐसे ही छोटे मोटे क्वेश्चन उठा के और अब बना लिए कि चलो देखो सर मैं तो करके गया था, नहीं। मेरा कहने का मतलब है आप प्रीवियस ईयर पिछले दस से पंद्रह सालों के जो क्वेश्चन आए हैं पेपर के अंदर वो सारे कर लो, ठीक है, क्लियर है। तो चलिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, सबसे पहले आ जाते हैं, इसका आंसर यहाँ से नेक्स्ट पेज से मैंने स्टार्ट कर रखा है। देखिए मैं आपको बताता हूँ करना क्या है। जब आप जर्नल एंट्री बनाते हैं इस चैप्टर के अंदर तो पहले तो आप एक बात का ध्यान रखें, बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं। जैसे क्लास इलेवेंथ के अंदर जर्नल एंट्रीज में आप फॉर्मेट बनाते थे, वैसे ही फॉर्मेट यहाँ पे भी बनाएँगे। Date, particular, L F, debit, credit amount proper तरीके से, ऊपर जर्नल और कंपनी का नाम वगैरह सब कुछ प्रॉपर तरीके से आपको लिखना है, ठीक है। मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ ताकि हमारा टाइम बच जाए, ठीक है। अदरवाइज यहाँ पर डेट दे नहीं रखी है, अगर डेट नहीं दे रखी हो तो या तो आप सीरियल नंबर डाल सकते हो, एंट्री नंबर वन को वन लिख दो, फिर टू लिख दो, फिर थ्री लिख दो, डेट कॉलम में ऐसे लिख सकते हो, या खाली भी छोड़ सकते हो, तब भी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर पहली एंट्री है एप्लीकेशन पे, तो एप्लीकेशन पे एक बार देख लेते हैं कितने शेयर्स थे एप्लीकेशन पे, कितने रुपए हैं, दो रुपए, और कितने शेयर्स हैं टोटल, बीस हजार, बीस हजार इंटू में दो यानी चालीस हजार रुपये एप्लीकेशन पर एंट्री बनानी है। तो एप्लीकेशन की एंट्री आपको याद होगी, पहले पैसे मिलने की एंट्री होती है एप्लीकेशन के टाइम पर, तो पैसे लेने की एंट्री क्या होती है, bank account debit to share application. मैंने आपको बताया था क्योंकि इक्विटी शेयर है, ठीक है, तो हर एक जहां जहां पे शेयर वर्ड आएगा वहां पे इक्विटी वर्ड जरूर लिखेंगे आप, ठीक है ना। तो यहाँ पर एंट्री क्या हो जाएगी, bank account debit to share application, और शेयर के सामने इक्विटी हमेशा लिखेंगे, ठीक है ना। प्रेफरेंस है तो प्रेफरेंस लिखेंगे, ये मैं बार बार आपको बताऊंगा नहीं, ठीक है। तो bank account debit to share application, ये एंट्री होती थी, ये बना दो। ये फोर्टी थाउजेंड कैसे आया है ये मैंने आपको बता दिया है, ठीक है ना। ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स थे, कितने शेयर्स थे, number of shares twenty thousand. Application पर कितने रुपए मांगे हैं, दो रुपए। तो इस तरीके से ये चालीस हजार निकाला है। पहली एंट्री ये होती है, दूसरी एंट्री इसकी ड्यू की होती है जिसमें इसको डेबिट कर देते हैं, share application account debit. Equity word मैं बार बार नहीं बोलूंगा, ठीक है ना, क्योंकि ये ऑब्वियस सी बात है शेयर के सामने आएगा ही आएगा, ठीक है। और नीचे आ जाएगा फिर शेयर कैपिटल, याद है ना, share application account debit to share capital. अब यहाँ पे इक्विटी है तो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि शेयर के सामने इक्विटी वर्ड लिखना ही है, है ना। तो share application account debit to share capital, ये एंट्री होती थी और वही सेम अमाउंट फोर्टी थाउजेंड यहाँ पे भी लिखा जाएगा। ये है पहली और दूसरी एंट्री जो हमने यहाँ पे बनाई है, ठीक है ना। ये मैं इसको entry number one date column में वन लिख देता हूँ और डेट कॉलम में फिर उसके बाद टू लिख देता हूँ। ये दो एंट्री हमने बना ली है जो कि एप्लीकेशन की थी। आगे चलते हैं और उसके बाद बात करते हैं अलॉटमेंट पे। अलॉटमेंट पे क्या होता है कि ट्वेंटी थाउजेंड शेयर हैं, अलॉटमेंट कितने रुपए की है, तीन रुपए की है, तो कितने हो गए ट्वेंटी थाउजेंड इंटू में थ्री, सिक्सटी थाउजेंड हो गए। तो चलो अलॉटमेंट पे दो एंट्री बना देते हैं अब, ठीक है ना। तो इसके बाद आती है थर्ड एंट्री का नंबर, थर्ड एंट्री बनेगी अलॉटमेंट की और फिर पैसे लेंगे अलॉटमेंट पे। एप्लीकेशन पे पहले पैसे लेते हैं, बाद में ड्यू की एंट्री बनती है। तो चलिए बनाते हैं। तो मैंने आपको बताया है share allotment account debit to share capital, है ना। तो एंट्री बन गई share allotment account debit to share capital. Share के सामने इक्विटी वर्ड लिखना ही है, मैं बार बार बोलूंगा नहीं। Share allotment account debit to share capital कैसे निकाला है ये, ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स थे, नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे, twenty thousand number of shares थे। अलॉटमेंट कितनी है, एक रुपये, एक शेयर पर तीन रुपए की अलॉटमेंट है ना। तो मल्टीप्लाई कर दो सिक्सटी थाउजेंड और फिर पैसे ले लो इससे। नेक्स्ट एंट्री के अंदर bank account debit to share allotment, ठीक है ना, सिक्सटी थाउजेंड सेम अमाउंट रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट, अब आ जाते हैं आगे क्वेश्चन, आगे बढ़ाते हैं वो क्वेश्चन को। आगे कहता है फर्स्ट कॉल पर चार रुपए मांगे हैं, तो ट्वेंटी थाउजेंड इंटू में फोर यानी कि एटी थाउजेंड, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक बात जरूर ध्यान रखने के लिए आपको ध्यान रखनी है, वो क्या है, ये देखो एक व्यक्ति है जिसका नाम क्या है, मिस्टर बर्ड। एक व्यक्ति है जिसका नाम है मिस्टर बर्ड और मिस्टर बर्ड के पास कितने शेयर्स हैं, तीन सौ शेयर्स हैं। हु फेल्ड, इसने नहीं दिया क्या, फर्स्ट कॉल। देखो who failed to pay the first call, first call इसने दी नहीं है और अब हम फर्स्ट कॉल का काम कर रहे हैं, है ना। यानी कि जब पैसे लेंगे हम तो उस टाइम पर फर्स्ट कॉल, मैंने आपको बताया था ना, अगर कोई भी व्यक्ति जिससे कॉल्स मांगते हैं या अलॉटमेंट मांगते हैं और वो पैसे नहीं देता है तो उसे कॉल्स इन एरियर बोलते हैं, है ना। तो कॉल्स इन एरियर अकाउंट को डेबिट करते हैं जब हम पैसे लेते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है ना, इंटू में फोर एटी थाउजेंड और इतने पैसे हमें मिलेंगे नहीं, तीन सौ शेयर्स पर, ठीक है ना, कितने से कितने पैसे नहीं मिलेंगे, तीन सौ शेयर्स हैं उसके पास और फर्स्ट कॉल पे नहीं किया, फर्स्ट कॉल है चार रुपए की, तो बारह सौ रुपये नहीं मिलेंगे, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पे आ जाओ, तो नेक्स्ट एंट्री पास करेंगे entry number five, entry number five और उसके बाद एंट्री नंबर सिक्स। पहले फाइव करते हैं, तो फाइव एंट्री क्या करेंगे अपन, share first call account debit to share capital, ये एंट्री होगी, है ना। Share first call account debit to share capital, amount कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, ट्वेंटी थाउजेंड है, और फर्स्ट कॉल पर कितने रुपए मांगे हैं, एक शेयर पर चार रुपए, तो इस तरीके से एटी थाउजेंड आया है। नीचे आ जाते हैं नेक्स्ट एंट्री, बहुत ध्यान से देखेंगे, पैसे लेंगे, बैंक अकाउंट डेबिट, ठीक है ना, bank account debit to, to share first call, ये एंट्री बननी चाहिए थी एटी थाउजेंड, एटी थाउजेंड। लेकिन यहाँ पर एक व्यक्ति है जिसके पास कितने शेयर्स हैं, तीन सौ शेयर्स, याद है ना मैंने अभी बताया था आपको, तीन सौ शेयर्स हैं उसके पास, और उसने फर्स्ट कॉल पे नहीं किया। फर्स्ट कॉल कितने रुपए की थी अपनी, चार रुपए की। तो इस तरीके से बारह सौ रुपये उसने दिए नहीं दिए हैं। तो ये जो है अपना यहाँ पे देखो एक बार देख लो, थ्री हंड्रेड इंटू में फोर, इस तरीके से कॉल्स इन एरियर अकाउंट खोल के डेबिट कर देंगे बारह सौ से। तो इस तरीके से एटी थाउजेंड माइनस बारह सौ, बाकी के पैसे हमें मिल जाएंगे बैंक में, बाकी के पैसे आप दिखा देंगे। क्लियर है। अब चलते हैं नेक्स्ट एंट्री करते हैं और उसके बाद क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं। चलिए चलते हैं आगे की तरफ। अब आ जाते हैं यहाँ पर फाइनल कॉल के ऊपर, ठीक है। तो ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स हैं और फाइनल कॉल कितने रुपए की, एक रुपए की है एक शेयर के ऊपर। ट्वेंटी थाउजेंड इंटू में वन, तो ट्वेंटी थाउजेंड अमाउंट यहाँ पे हो जाता है। अब बात आती है पैसे लेने की, तो एक बार नीचे पढ़ लेते हैं कि इसके ऊपर कुछ एडजस्टमेंट तो नहीं है। तो यहाँ पे मिस्टर बर्ड ने फर्स्ट कॉल भी नहीं दी है और फाइनल कॉल भी नहीं पे की है। तो तीन सौ रुपये पे उसने एक रुपये, एक, एक रुपये पर शेयर के हिसाब से, तो थ्री हंड्रेड रुपीज हो गए ना, नहीं दी है उसने। तो सेम जैसे ऊपर हमने बनाया था वैसे ही फाइनल कॉल की बनाएंगे ना। तो चलो फाइनल कॉल की एंट्री बनाते हैं। यहाँ पर पहले फाइनल कॉल की एंट्री नंबर सेवन और उसके बाद फिर एंट्री नंबर एट बनाएंगे, ठीक है। तो पहले एंट्री नंबर सेवन देख लेते हैं। एंट्री नंबर सेवन कैसे बनाई है मैंने, share second and final call मैंने इसलिए लिख दिया है क्योंकि आपने क्वेश्चन में देखा होगा फर्स्ट कॉल के बाद सेकंड कॉल के बारे में कोई जिक्र नहीं है, तो हम ये मान लेते हैं कि एक साथ है ये सेकंड एंड फाइनल कॉल, आप लिख सकते हो, ठीक है ना। Share second and final call एक साथ है ना। टू शेयर कैपिटल कितना, नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स हैं, और फाइनल कॉल पे कितने रुपए मांगे हैं, एक रुपए। तो इस तरीके से ट्वेंटी थाउजेंड अमाउंट हमने निकाला है। नीचे आ जाते हैं, अब पैसे लेने की बारी आती है, ठीक है। तो यहाँ पर पैसे कैसे लेंगे, इससे पैसे देख लेते हैं एक बार कैसे लेंगे। तो ये थोड़ा सा मुझे टेढ़ा करना पड़ेगा, एक मिनट रुकें, ये देखिए, ठीक है ना। तो ये इस तरीके से आप देख सकते हैं, पैसे ले लेते हैं, bank account debit to share second and final call twenty thousand, twenty thousand होना चाहिए था, लेकिन एक व्यक्ति है जिसके पास तीन सौ शेयर्स हैं, उसने फाइनल कॉल नहीं दी है, फाइनल कॉल एक रुपए की है, तो इस तरीके से थ्री हंड्रेड दिखा देंगे, बिल्कुल पिछले की तरह, है ना। तो twenty thousand minus calls in arrear debit कर देंगे थ्री हंड्रेड से, और बाकी का अमाउंट यहाँ पे लिख देंगे। अब आगे चलते हैं, आठ एंट्री बना चुके हैं, ठीक है ना। एक बात जरूर ध्यान रखेंगे, जैसे मैंने एंट्री दिखा रखी है, ठीक है ना, तो आप प्रॉपर फॉर्मेट बनाएंगे, date particular L F debit credit करके फॉर्मेट बनाएंगे, ऊपर जनरल और कंपनी वगैरह का नाम भी लिखेंगे। इसके अलावा एक बात जरूर ध्यान रखिए हमेशा, उसके भी नंबर होते हैं, वो होती है नरेशन। I hope आपको नरेशन तो बहुत नॉर्मल बात है, ठीक है ना, आपको हमेशा ही नरेशन लिख के आनी है पेपर के अंदर, ठीक है। तो नरेशन लिख के आएंगे, ठीक है, प्रॉपर फॉर्मेट प्रॉपर नरेशन।
अब आगे चलते हैं, तो यहाँ पे अपना क्वेश्चन कहाँ तक बन गया है एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे एप्लीकेशन का काम हो चुका है, अलॉटमेंट का काम हो चुका है, फर्स्ट कॉल का हो चुका है एंड फाइनल कॉल का भी काम हो चुका है। तो अभी तक हम लोग एप्लीकेशन, अलॉटमेंट, ठीक है ना, and first call and final call की एंट्री बना चुके हैं। यहाँ तक अपना काम हो गया है, यहाँ तक, ठीक है ना। तो यहाँ तक अपना क्वेश्चन हो गया है, यहाँ तक आप देख सकते हैं। अब आगे पढ़ते हैं, ऑल those shares, ठीक है ना, 300 जो शेयर्स थे मिस्टर बर्ड के, जिसने फर्स्ट कॉल भी पे नहीं किया था ना फाइनल कॉल पे किया था, तो इसके शेयर अब फोरफिट कर लिए, ठीक है ना। क्या कर लिए, इसके शेयर फोरफिट कर लिए। तो हमें क्या करना है, मिस्टर शेयर इसके फोर फीचर की एंट्री बनानी पड़ेगी। तो चलिए फोर फीचर की एंट्री बनाते हैं, ठीक है। तो 300 शेयर्स हैं, याद रखना इसके जो फोरफिट किए हैं। तो फोर फीचर की एंट्री याद होगी आपको, मैंने आपको बताया था इस, अ, शेयर फोर फीचर के टाइम पर एट पार और एट प्रीमियम आपको देखना है। तो यहाँ पर आ-, आपको साफ-साफ दिख रहा है कि प्रीमियम के बारे में कुछ बात ही नहीं हो रखी है, एट पार है, है ना। प्रीमियम के बारे में कहीं पे भी बात नहीं हो रखी है, तो एट पार का क्वेश्चन है, फुल्ली पेड अप, है ना। तो ऐसे केस में एंट्री क्या बनेगी, शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट। याद करो उल्टी एंट्री होती थी इसकी। ये कौन सी एंट्री नंबर है, मैं एंट्री नंबर देख लूँ एक बार, 8 के बाद 9, तो ये एंट्री नंबर 9 है। तो पहले यहाँ पे 9 लिख लेते हैं। ये एंट्री नंबर 9 हम बना रहे हैं, और ये जो एंट्री बना रहे हैं ये हम बना रहे हैं एंट्री फोर फीचर की। तो फोर फीचर की एंट्री होती थी एट पार पे शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट, उल्टी एंट्री है ना, इसको क्रेडिट करते हैं ना हम, ठीक है ना, इसको अब डेबिट कर देंगे, और जो चीज़ पे नहीं की है उसका अकाउंट खोल देंगे। तो क्या पे नहीं किया है, फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल पे नहीं किया, उसके लिए हमने कौन सा अकाउंट खोला है, कॉल्स इन एरियर अकाउंट। तो उसको हम यहाँ पे क्रेडिट कर देंगे to calls in arrear account, ठीक है ना, कॉल्स इन एरियर अकाउंट। और उसके बाद जो पे कर दिया है वो फोरफीच कर लेंगे, to share forfeiture account. Clear है। तो उसने एप्लीकेशन पे भी पैसे दे दिए हैं, अलॉटमेंट पे भी पैसे दे दिए थे, फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल पे पैसे नहीं दिए थे, है ना। अलॉटमेंट पर तो पूरे पैसे मिल गए थे, बिल्कुल मिल गए थे पूरे पैसे, ठीक है। तो यहाँ पर अब कितने नंबर ऑफ शेयर्स थे, 300 शेयर्स थे, ठीक है, 300 शेयर्स थे। अब 300 शेयर्स पर आप यहाँ पर एक या तो ऐसे कर सकते हो कि कॉल्स इन एरियर का अमाउंट पीछे से लिख सकते हो आप। ये अमाउंट तो कैसे लिख सकते हो, ये जो ऊपर का 3000 है ये कैसे निकाला इसने, 300 शेयर्स हैं, ठीक है ना, जिस पे उसने पैसे नहीं दिए जो फॉरफिट किए हैं, है ना, और फुल्ली पेड अप है ना, दस रुपये का शेयर है। क्लियर है। तो इस तरीके से अमाउंट निकाला है। ये अमाउंट निकालने के दो तरीके हैं। एक तो तरीका है कि पीछे देख लो आप, कॉल्स इन एरियर को दो बार आपने डेबिट किया था, यहाँ पे आप देख सकते हो, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रहा कॉल्स इन एरियर, एक बार बारह सौ रुपये से था और एक नीचे मिलेगा, ये रहा कॉल्स इन एरियर तीन सौ रुपये से, तो टोटल कितना होगा डेबिट, पंद्रह सौ रुपये। तो इसको वहाँ पर पंद्रह सौ रुपये से क्रेडिट कर दो, ये देखो इसने पंद्रह सौ रुपये से क्रेडिट कर रखा होगा, ठीक है, पंद्रह सौ रुपये से क्रेडिट कर रखा होगा। या फिर एक तरीका ये है कि इसने कितने पैसे नहीं दिए हैं, first call and final call पे पैसे नहीं दिए, तो तीन सौ शेयर्स हैं और फर्स्ट कॉल और फाइनल कॉल पे नहीं किए। कितने रुपए की थी फर्स्ट एंड फाइनल कॉल? ये रही फर्स्ट कॉल और ये रही फाइनल कॉल, चार और एक पाँच, पाँच रुपये हो गए, है ना। तो मल्टीप्लाई कर दो पाँच से, तो यहाँ पाँच से मल्टीप्लाई कर दो पंद्रह सौ, जैसे भी आपको अच्छा लगे कर लेना, है ना। और बाकी के पैसे ये तीन सौ शेयर्स पर कितने दे चुका है, इसका मतलब पाँच रुपये दे चुका है ये फर्स्ट कॉल और अलॉटमेंट के मिला के। क्लियर है? तो ये है फोर फीचर की एंट्री जो मैंने आपको करा दी है, एट पार का केस था, है ना। अब हम आगे चलते हैं, अब री इशू के टाइम पर एंट्री बनाएंगे। अब री इशू का भी इसमें कॉन्सेप्ट दे रखा है, री इशू के लिए क्या करेंगे वो भी एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे आ जाते हैं। तो री इशू के लिए क्या कहता है ये, the forfeited shares of mister Bird, जो शेयर फॉरफिट किए हैं कितने किए थे, तीन सौ। ये कहता है वर सब्सिक्वेंटली री इशू, सारे के सारे री इशू कर दिए गए to mister John fully paid up, और डिस्काउंट पे किए हैं दो रुपये एक शेयर पे डिस्काउंट है। तो एंट्री बनाएंगे, याद करो आपको क्या एंट्री बनती थी री इशू के टाइम पर, वो एंट्री यहाँ पे बना देंगे। नाइन के बाद एंट्री नंबर टेन रहेगी। तो री इशू की क्या एंट्री बनती थी डिस्काउंट के टाइम पर, बैंक अकाउंट डेबिट और डिस्काउंट के लिए शेयर फॉरफिटेड अकाउंट डेबिट, है ना, और टू शेयर कैपिटल। शेयर के सामने हमेशा इक्विटी वर्ड लिखना है, प्रेफरेंस है तो प्रेफरेंस लिखना है, ये बार बार बोलने की जरूरत नहीं है ना। क्यों? अब कितने शेयर्स थे, ठीक है ना, आप देखो कितने नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, नंबर ऑफ शेयर्स हैं तीन सौ पूरे के पूरे जो री इशू किए, है ना। और डिस्काउंट कितने रुपए था, दो रुपये, दो रुपये डिस्काउंट था। तो तीन सौ इंटू में टू, सिक्स हंड्रेड इस तरीके से आया। तो तीन सौ इंटू में दस में से दो गए कितने बचे, आठ, ठीक है, दस रुपये का शेयर था ना, तो इस तरीके से चौबीस सौ आया। ये तो फेस वैल्यू है ही, ये तो तीन सौ इंटू में फेस वैल्यू कितना है, दस रुपये। इस तरीके से इसका भी हमने निकाल लिया। अब हम लास्ट एंट्री करेंगे। मैंने आपको बताया था री इशू के टाइम पर कि जो शेयर फॉरफीचर का अमाउंट होता है इसको कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करते हैं। तो share forfeited account debit to capital reserve. ये अमाउंट कैसे निकाला है बहुत ध्यान से आप देखेंगे। जब क्वेश्चन के अंदर कभी भी ये दे रखा हो कि जितने शेयर फॉरफिट किए हैं, इस क्वेश्चन में क्या है, जितने शेयर फॉरफिट किए थे, कितने किए थे, तीन सौ, उतने ही शेयर री इशू किए हैं तीन सौ। अगर ऐसा क्वेश्चन है तो शेयर फॉरफीचर वाली जो एंट्री है, ठीक है, यानी फॉरफिटेड वाली, ये देखो इसमें शेयर फॉरफीचर, उसमें अमाउंट देख लो कितना है, पंद्रह सौ, ठीक है, पंद्रह सौ से क्रेडिट है, और उसमें से यहाँ पे क्या है, डेबिट कितना, छः सौ से, तो पंद्रह सौ में से छः सौ माइनस कर दो डेबिट, बाकी का कितना बचा, नौ सौ, ठीक है ना, नौ सौ रुपये यहाँ पे ट्रांसफर कर दोगे आप कैपिटल रिजर्व में। आई होप क्लियर है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आया हुआ है पेपर के अंदर और बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन था जो मैंने आपको करा दिया है। आई होप क्लियर होगा। एक बार इस क्वेश्चन को आप अच्छे से बना के देख लो, ठीक है ना। और पंद्रह पंद्रह नंबर के क्वेश्चन मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर डाल दूंगा, ठीक है, वरना काफ़ी लेंदी वीडियो हो जाएगा। एक बार इस क्वेश्चन को अपने हाथ से बना के देख लो, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है क्वेश्चन, ठीक है। और अगर जिनके कॉन्सेप्ट्स बहुत वीक हैं, लगता है कि बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है, वो एक बार ज़रूर जाकर कॉन्सेप्ट अपने स्ट्रॉन्ग कर लो, वीडियो देख लो, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बाय।